हलो एवर्वान वेलकम टू आवार्ट चानेल स्वेतलानाज गैलरी कैसे है आप सब मैं एकदम ठीठाक हूँ अभी तक आप सभी की हाल चाल कैसा है मुझे कमेंट करके जरूर बताना मत बूलिए और अगर आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम और फेस्बूक पर फॉलो कर सकते हैं Instagram id मैं यहाँ पर screenshot दे रही हूँ और Facebook कभी यहाँ पर screenshot दे रही हूँ ID का मात्रहाई पर नहीं होंगे मेरे Instagram या फेस्बूक में जाते आज के वीडियो में स्टार्ट करने वाली हूं वीथ ओजीवा माचा प्लास के बारे में हम हर कोई लगभग जान चुके हैं ओजीवा नाम करके एक प्रॉडक्ट आता है बहुत सारा प्रॉडक्स आता है ओजीवा की तरफ से जो कि हमारी हेल्थ और वेलनेस के साथ साथ हमार ब्यूटी के लिए भी बहुत ही जादा काम आता है चाहे आपकी स्कीन रिलेटेट प्रॉबलम हो या फिर आपकी हेल्फ रिलेटेट प्रॉबलम हो चाहे आपकी स्कीन की एकने या फिर पिग्मेंटेशन की प्रॉबलम हो ब्लैक पैचेस की प्रॉबलम हो डाक सरकल की प्र फेल्स फोर स्कीन और पिगमेंटेशन और डाक सर्कूलिस इस से हमारी स्कीन की जो पिगमेंटेशन है और शौकल्स है वो रिमुव हो जाएगा SKIN को उपर से जितना चाहे आप SKIN KARE कर लीजिए उतना ज्यादा एफेक्ट नहीं मिलता है जब तब कि आपकी अंदर प्योर नहीं होता है अंदर से purity जब आएगा आपकी skin में glow अगलत भी दिखेगा बाहर से भी इसलिए अंदर को ठीक करने के लिए मैं recommend करूंगी ओजिवा की products यूज करके देख सकते हैं मैं इसको लगभक 15 दिन हो गया यूज कर रही हूँ उसके बाद आप देख सकते हैं मेरा skin मैंने कुछ makeup अगेरा नहीं किया है आप देख सकते हैं कोई भी makeup नहीं है मेरे face पर अभी तक सिर्फ lipstick काजल यूज किया है उसके अलावा और कुछ नहीं आप देखी सकते मेरा skin बहुत ही जादा glowing दिख रहा है स्पॉटलेस दिख रहा है यहां यहां थोड़ा थोड़ा जो आप देख रहे हैं एकने स्पॉट्स है वो बहुत हद तक रिड्यूस हो चुका है जब तक मैं जब से मैं इस को ले रही हूँ उसके बाद से मेरा जो स्कीन में pigmentation थे डार्क स्पॉट्स थे थोड़ा स्लाइट जो डार्क सर्कल की प्रॉब्लम थी वो कहीं हद तक रिड्यूस हो चुका है आप सभी को दिखी रहा है मेरा स्कीन कैसा दिख रहा है मैं बहुत खुश हूं ओजीवा की आप युका को ट्रिंक करने के बाद इसमें हैं माचा माचा के वारे में हम बहुत सारे लोग सुने हैं मबगर कोई को इंटिक किया है कोई कैंनी किया है किसे को पता भी नहीं है तो आज मैं बता रहे माचा क्या है वाट इज माचा माचा हमारी स्कीन को प्योरिफाई करने में हेल्प करता है हमारी स्कीन को ब्राइटन अप करने में हेल्प करता है पिग्मेंटेशन को हटाने में हेल्प करता है अंदर से हमारी स्कीन को प्योरिटी देता है एंड हमारी जो दाग धब्बे होते है जिसकी वज़ा से कोलाजन लेवल को फिक करने में हेल्प करता है जिसे कि गडाग धबे। से घंप करता है मांचा यह सब करता है हमारी स्कीन के लिए लिकोराईज स्केन में पिर टंतने संवेल करता है साथ ही र nutasy union and glowing सबस्कुर्ण बनाने में हैं फीड़ कल YT MP3 00T 965 में हमारी फेलिद बनाने में से इसंप्र प्रिकीशन प्रेम इन का सब्सक्राइण अकने को control करने में help करता है और चीनजरं इम्म्योनके के लिए कितने जादा स्ट्रॉंग होते हैं हमारी health के लिए वो तो हम सभी जानते हैं। में जो भी काला दां धबबे होते हैं उसको रिमूफ करने में बहुत ही ज्यादा हिल्प करता है जिंजर यूज कैसे करना है हाउ टू यूज ओजीबा प्लास माचा प्लास कैसे हम यूज करेंगे सिर्फ इसके अंदर एक स्पून है मैं दिखा देती हूँ एक छोटू सा टाइनी सा स्पून आता है इसके अंदर जस्ट ऐसे करके एक स्कूप एक स्कूप लीजिए एंड होट वाटर में थोड़ा सा मिला लीजिए ओजीबा माचा प्लास की सिर्फ एक स्पून कें रिडियूस और आपकी स्कीन को प्यूरिफिकेशन की काम आता है साथ ही आपकी हेल्थ की वेनिविट आता है क्योंकि माचा जिंजर लिकोर आइस यह सब कुछ हमारी गट के लिए भी बहुती जादा हेल्फ पुल होता है हमारी गट को क्लियर रखने में हेल्प करता है जिससे की हमारी डाइजेस्टिव सिस्टेम भी ठीक रहता है जिससे की हमारी वेट लोज में भी हेल्प करता है मा कप माचा प्लास की गुर्ण क्या है अगर हम 10 कप ग्रीन टी पिए उसकी जितना बेनेफिट है इसमें वो है चार पॉमेग्रानिट्स की जो गुर्ण होती है वो इसके अंदर है माचा प्लास पे एक कटोरी भड़कर बेरीज अगर हम खाए उसके जितनी सारी गुर्ण है नूट्रिशन है वो सारी के सारी हम पा सकते हैं कोजिवा की माचा प्लास के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक स्पून के साथ एक कप वाटर के साथ वाट मेक्स इट बेटर यह वीगन है सोई फ्री है प्रिजर्वेटी फ्री है और सबसे बड़ी बात और जी एम ओ है इसके अंदर एक सोसाइटीस गुल एंटियॉक्सिदेंट्स की पावर है तो फिर आप सोची सकते है अगर हम डेली इसको एक क्रम की स्पून में लेकर ए हमारी स्कीन को कितनी जादा बेनेफिट आएगी फिर ट्राइज जरूर करना ओजिवा की माचा प्लास एंड एक और प्राडक्ट आता है ओजिवा की एसीवी माचा जो की वेट लॉस में हिल्प करता है मैं शायद उसको भी ट्राइज करने वाली हूँ क्योंकि ये तो मेरा फेबरेट हो ही चुका है अब ट्राइज करूंगी एसीवी माचा फ्रम ओजिवा आप भी ट्राइज कीजिए एंड वीडियो अगर अच्छी लगी है तो प्लीज सब्सक्राइब माइच चैनल एंड लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्लीज प्रेस कर दीजिए फार फ्यूचर नोटिफिकेशन ताकि मैं जब भी वीडियो अप्लूट करूं आपके पास तुरण नोटिफिकेशन जा सकी आज की वीडियो यही खतम करती हूँ जाने से पहले बता दूँ वीडिय की चानल को हेल्प होगी ग्रोथ होने में तो फिर आज की वीडियो यहां खतम करती हूँ नेक्स्ट मैं आओंगी एक और प्रोडक्ट के साथ ठीक ठाक रही है सुस्थ रहे तंदुरूस्थ रही है आज की लिए इतना ही टाटा बाई-बाई